नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? Vegetarian Food Stand में आपका स्वागत है। तो चलिए, वैसे तो आपने kadhi तो खाई होगी आपने कई तरह की, पकौड़ा kadhi तो मोस्टली सभी के घरों में बन ही जाती है, पर आज हम ना कुछ अलग तरह की kadhi बनाएंगे सब्जियों से। ठीक है, शायद sindhi kadhi बोलते हैं शायद इसे, पर मुझे तो नहीं पता क्या कहते हैं, पर मैं इसे बनाती हूँ और खाने में भी ये बड़ी टेस्टी लगती है। अब जैसे सब्जियाँ अच्छी अच्छी आई हुई हैं, बीन्स हैं, गाजर है, मटर है, और भी आप जो सब्ज़ी डालना चाहें, बस गोभी ना डालें क्योंकि गोभी ना इसमें जल्दी मैश हो जाएगी, वो फिर अच्छी नहीं लगेगी ये kadhi. तो इसके लिए मैंने पहले क्या किया है, एक मीडियम साइज़ का आलू ले लिया है, एक गाजर ले ली है, मेरे पास मटर छिले हुए रखे थे थोड़े से, वो ले लिए हैं मैंने, और बीन्स, फ्रेंच बीन्स। मैं पहले सबसे पहले ना इनको काट लूँगी सब्जियों को अच्छी तरह से, और मुझे ना बिल्कुल ज़्यादा बड़े पीस नहीं करने, बिल्कुल छोटे छोटे पीस करने ताकि आसानी से गल जाए, इसलिए तो मैं पहले इन सबको बारीक बारीक कट कर लूँगी। देखिए मैंने सारों को काट लिया था बारीक बारीक, ज़्यादा बड़े ना करें नहीं तो ये सब्ज़ी ये बीच में ना कच्ची रह जाएंगी kadhi बनाते हुए। कहते हैं ना खटाई में अगर पकाएंगे तो वो पकती नहीं है ढंग से सब्ज़ी, है ना। तो इसलिए ना मैंने अब उसको छोटा छोटा काटा है ताकि जल्दी पक जाए। अब मैंने ना आधा लीटर लिया है लस्सी, और मैं उसमें तीन से चार चम्मच भर के बेसन डाल दूँगी और थोड़ी सी डालूँगी हल्दी, और उसे अच्छी तरह से मिला लूँगी ताकि ना बेसन की गांठें ना रहें इसमें। बेसन में छोटी छोटी जैसे बेसन रखा हुआ होता है उसमें छोटी छोटी गोलियां सी बन जाती है बेसन की, तो गांठें अच्छी तरह से इसमें मिल जाएं, बेसन की गांठ ना रहे। मैंने उसको मिला के साइड में रख दिया है। और अब मैंने कढ़ाई में कर लिया थोड़ा सा तेल गरम, उसमें मैं डालूँगी मेथी दाना, थोड़ा सा जीरा डालूँगी और अजवाइन। अजवाइन से ना बेसन आसानी से पच जाता है मतलब, इसलिए। और मैंने तीन चार लौंग भी डाल दी, इससे खुशबू बड़ी अच्छी आएगी। सबसे पहले ना मैंने ये सोयाबीन की वड़ियाँ होती है छोटी छोटी, मैंने इनको भिगो के रख दिया था गर्म पानी में। सबसे पहले मैं इन्हें डाल के थोड़ा सा भून लूँगी इस ऑयल में ही। जब ये हल्की सी भून जाएंगी फिर मैं डालूँगी इसमें आलू। पहले मैं आलू को पकाऊंगी दो तीन मिनट के लिए, ढक के पकाऊंगी इसे मैं अच्छी तरह से। और जब ये हमारे आलू देखिए, देख लेते हैं हमारे आलू हुए हैं कि नहीं। जब ये हमारे आलू हो जाएं तो फिर हम इसमें और सब्जियां डालें क्योंकि वे तो जल्दी पक जाएंगी। तो देखिए मैंने इसमें गाजर, मटर और ये बीन्स ही ना अब मैंने ये डाल दिए इसमें। अब मैं इन सब्जियों को पहले थोड़ा सा पका लूँगी क्योंकि kadhi के साथ, लस्सी के साथ ना फिर आसानी से पकती नहीं है। और थोड़ा सा ही मैं डाल दूँगी नमक। ये देखिए मैंने नमक भी डाल से अच्छी तरह से मिला के अब मैं इसे तीन चार मिनट के लिए पका लूँगी। तीन चार मिनट बाद देखते हैं, देखिए हमारे आलू भी कुछ गल चुके हैं।
और कुछ सब्जियाँ भी थोड़ी सी कच्ची हैं। तो मैंने फिर से इसे ढक के दो मिनट के लिए पकाया और अब मेरी सब्जियाँ काफ़ी हद तक पक चुकी हैं। हमें बिल्कुल घोलिया नहीं बनाना सब्जी का, उसमें खड़ी खड़ी दिखनी चाहिए हमें सब्जियाँ कढ़ी में। तो देखिए अब मैंने इसमें डाल दिया सबसे पहले देगी मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च से कलर अच्छा आएगा। थोड़ी सी मैंने हल्दी और डाल दी है और मैंने दो चम्मच भर के डाला है धनिया का पाउडर। ये देखिए मैंने धनिया का पाउडर भी डाल दिया है। और अब इसे मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी पहले मसाले को। जब मेरा मसाला भुन जाएगा उसके बाद मैं डालूँगी कढ़ी का बैटर। पहले मैंने कढ़ी का बैटर डाल दिया था, उसके बाद उसमें ना मैंने डेढ़ गिलास के करीब पानी और डाल दिया था। ये देखिए, और मैं इसको पकाऊँगी। जब तक उबाल नहीं आएगा तब तक इसको चलाते रहना है, वरना फट जाती है कढ़ी, कहते हैं ना फट जाती है। तो जब तक उबाल ना आए इसे ऐसे चलाते रहिए। उसके बाद इसे ये देखिए उबलने दीजिए। इसे बीच बीच में चलाते रहिए, वरना सब्जी नीचे लग जाएगी और बेसन भी लग जाएगा। ये देखिए अब मेरी पकने लगी है। इसमें खूब उबाल देंगे जब ही टेस्टी आए, टेस्ट बनेगा और सब्जियों में भी ना हल्का हल्का कढ़ी का फ्लेवर आ जाएगा। और मैंने इसमें थोड़ी सी ना पक, जब कढ़ी डाली थी उसके ऊपर थोड़ी सी मेरे पास सूखी मेथी रखी हुई थी, मैंने वो भी इसमें डाल दी थी। तो पंद्रह बीस मिनट में उबल उबल के हमारी कढ़ी हो गई थी तैयार। तो अब मैं ना एक इसके ऊपर छोंक बनाएँगे। उसके लिए मैंने ना एक चमची में थोड़ा सा सरसों का तेल ले लिया। तेल को गर्म करके अच्छा उसमें मैंने हींग डाल दिया और थोड़ी सी देगी मिर्च डाल के इसके ऊपर मैंने डाल दिया। ये देखिए इससे खुशबू ना बड़ी अच्छी हो जाएगी। इसको अच्छी तरह से मिला लो। कलर देखिए मेरी कढ़ी का आ हा हा है ना। और धनिया पत्ती डाल दूँगी। अब मैं इसे दो मिनट के लिए ढक दूँगी, क्योंकि जो मैंने छोंका लगाया ना ये हींग विंग का, वो इसमें खुशबू इसके अंदर हो जाए। और ये देखिए मेरी कढ़ी, आप इसे खाएंगे ना बिल्कुल अलग ही टेस्ट आएगा कढ़ी पकौड़े से इसका। आप इसे रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बड़ी ही टेस्टी लगने वाली। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। धन्यवाद।